हेलो एवरीवन, सो ये लेक्चर आपके बीएससी थर्ड ईयर के स्टूडेंट्स के लिए है और इसमें हम quntum mechanics आपके पढ़ रहे हैं। और quntum mechanics में आगे हम बात करेंगे orthogonal and normalise wave function. So ये आपके बहुत यूज़फुल होते हैं। ऑर्थोगोनल को लंबकोणीयता बोलते हैं, नॉर्मलाइजेशन को आप नॉर्मलता बोलते हैं। तो क्या कंडीशन होती है ऑर्थोगोनल और नॉर्मलाइजेशन की, तो वो आज हम स्टडी करेंगे। सो लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सो ऑर्थोगोनल वेव इक्वेशन के लिए हमें क्या करना है, तो हमें, हमने दो आइगन वैल्यू ली है, ई एम और ई एन, ठीक है। एक क्वांटम सिस्टम लिया है जिसकी दो आइगन वैल्यू ई एम और ई एन ली है और उनके कॉरस्पॉन्डिंग जो हमने फंक्शन लिया है, ठीक है, वो हमने क्या लिया है। देखो जो हमारा हैमिल्टोनियन होता है, जो हमने ऑपरेटर निकाला था, एनर्जी ऑपरेटर, जिसको हमने हैमिल्टोनियन ऑपरेटर बोला था, सो उसके लिए हमें वन सेकेंड, ठीक है, तो ये हमारा कौन सा एनर्जी ऑपरेटर को हमने क्या बोला था, हैमिल्टोनियन ऑपरेटर, ठीक है। इसको, इस पर अगर हम कोई वेव फंक्शन ऑपरेट करेंगे तो हमें क्या मिलेगी, एनर्जी मिलेगी और वही का वही वेव फंक्शन मिलेगा। तो ये हमने ऑपरेटर हमारा ऑपरेट किया, उसके ऊपर साई एम किया है और हमें एनर्जी की वैल्यू कितनी मिली है, ई एम मिली है और साई एम हमें वापस मिल गया। तो ये हमारी क्या हो गई, ये हमारी आइगन वैल्यू हो गई, किसके कॉरस्पॉन्डिंग, साई एम के कॉरस्पॉन्डिंग, ठीक है। तो हमने दो इक्वे, दो हमारी एनर्जी लेवल्स माने, एनर्जी आइगन वैल्यू है किसी क्वांटम सिस्टम के जिसके वेव फंक्शन क्या है, साई एम और साई एन, ठीक है। हम कैसे ऑर्थोगोनलिटी डिवाइड कर, डिफाइन करते हैं वो हम देखेंगे। सो, पहली चीज़ हमने ये चीज़ देखी है और सेकंड हम ऐसे ही लिखेंगे। देखो आपका जो साई होता है, जो हमारा वेव फंक्शन होता है, वो एक कॉम्प्लेक्स क्वांटिटी होती है, ठीक है। और साई स्टार हमारा क्या डिनोट कर रहा है, उसका कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट, उसका संयुग्मन, ठीक है। तो साई स्टार में अगर साई स्टार हम कैसे निकालेंगे, मान लो किसी वेव फंक्शन, हमारा कोई वेव फंक्शन ई की पावर आयोटा एक्स ऐसे है, किसी सिस्टम के लिए हमारा वेव फंक्शन कुछ इस तरह से है, ई की पावर आयोटा एक्स, तो इसका ये हमारा साई है। तो साई स्टार हम कैसे निकालेंगे, आयोटा की जगह सिंपली माइनस आयोटा रिप्लेस करके। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है कि साई आपका क्या होता है, कॉम्प्लेक्स क्वांटिटी होती है, ओके, सम्मिश्र संख्या होती है। सो, अ, हमने साई एन डैश स्टार निकाला है, ठीक है। अब इन दोनों को साई एम को हमने मल्टीप्लाई किया है साई एन स्टार से, ठीक है। इस वाली इक्वेशन को हम साई एन स्टार से मल्टीप्लाई करेंगे और जो हमारी दूसरा वाली इक्वेशन है इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे साई एम से। तो इसको साई एन स्टार से, इसको साई एम से मल्टीप्लाई करेंगे और इन दोनों इक्वेशन को देखो, ये आपके मल्टीप्लाई करने के बाद आ गई, साई एन स्टार से मल्टीप्लाई किया हमने और नीचे वाली इक्वेशन को हमने साई एम से मल्टीप्लाई किया, तो हमारे पास दो इक्वेशन आ गई हैं। अब इन दोनों को करेंगे आपस में सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो इन दोनों को आपस में घटाएंगे तो आपके पास ये इक्वेशन आ जाएगी, ठीक है? सो ये इक्वेशन आने के बाद आप क्या करेंगे, आपके पास आपको फाइनली जाके ये मिलेगा। और जो आपके ग, हाँ तो ये आपके आ, हमको ये मिलेगा। आप हम इसको क्या करेंगे, इसको हम आ, आपके आ, इसका इंटीग्रल करेंगे पूरे स्पेस में। तो डी वी आपका क्या है, वॉल्यूम स्पेस है, ठीक है। किसके रेस्पेक्ट में, यहाँ पे वी वी क्या डिनोट करता है, वॉल्यूम स्पेस को, मतलब किसके रेस्पेक्ट में हम तीनों थ्री डायमेंशन इसको मान रहे हैं। तो ये हमारा डी एक्स, डी वाई और डी जेड। तो इसका मतलब क्या है, D X multiply by D Y और मल्टीप्लाई बाय डी जेड। तो ग्रीन थ्योरम के अकॉर्डिंग, ये हमारा ग्रीन थ्योरम होती है, तो ग्रीन थ्योरम के अकॉर्डिंग आप क्या करते हैं, वॉल्यूम स्पेस को किसमें चेंज कर देते हैं, आपके स्पेस वाले में, ठीक है, सरफेस वाले में आपके सरफेस वाले में आप चेंज कर देते हैं। तो ये आपके ग्रीन थ्योरम के अकॉर्डिंग आप इस वाली टर्म को इस तरह से लिख सकते हैं। ये वॉल्यूम से हमने किसमें कन्वर्ट कर दिया, स्पेस में, सॉरी सरफेस, सरफेस इंटीग्रल में इसको कन्वर्ट कर दिया। वॉल्यूम इंटीग्रल जो आपने मैथ्स में काफ़ी पढ़ा होगा, वॉल्यूम इंटीग्रल आप लेते हैं और ऐसा आपका कहते हैं सरफेस इंटीग्रल आप लेते हैं, किसी सरफेस का इंटीग्रल आप ले रहे हैं। और डी एस यहाँ से क्या आएगा, उस सरफेस का, जैसे डी एक्स और डी वाई हमने सरफेस लिया है तो इधर डी एक्स और डी वाई आएगा, ठीक है। सो यहाँ आपका हम ग्रीन थ्योरम लगाएंगे तो इस वाली टर्म की जगह हम इस वॉल्यूम स्पेस से इसको किसमें बदलेंगे, सरफेस वाले में। सो इसको अगर हम करेंगे तो हमारे पास जो क्वांटिटी आएगी ये आएगी, ठीक है। सो ये हमारा क्या आएगा, is equals to क्या आएगा, ज़ीरो, ओके। तो ये टर्म आपकी क्या हो जाएगी, ज़ीरो। अगर ये टर्म आपकी ज़ीरो है तो इसके इक्वल क्या हो जाएगी, ये टर्म आपकी ज़ीरो हो जाएगी। और आपको पता है कि E M minus E N तो ज़ीरो हो नहीं सकता, ठीक है। तो आपका क्या ज़ीरो होगा, जो अंदर की क्वांटिटी होगी, ठीक है। तो ये चीज़ तो आपके ज़ीरो के इक्वल होगी नहीं, तो आपके इक्वल क्या होगी, वॉल्यूम स्पेस और, और साई एन स्टार और psi M D V is equals to zero, तो ये आपके ज़ीरो के इक्वल होगा। तो ये आपकी कंडीशन, जो ये आपकी कंडीशन आती है वो आपकी क्या कहलाती है, ये आपकी कहलाती है ऑर्थोगोनल कंडीशन, ठीक है। अगर दो, अगर एन और एम आपके इक्वल हैं तो क्या होगा, उसके लिए जो कंडीशन है वो हम अभी देखेंगे। तो अगर आपके साई एन आपके कुछ भी हो, साई एन और एम ये आपके अलग अलग हो, मतलब psi N is equals to psi M नहीं हो, तो आपके क्या होता है, is equals to zero होता है। तो इसको आप एक तरह से समझ सकते हैं, जैसे आप जब भी हम हमारे स्पेस की स्पेस सिस्टम आई जे के की बात करते थे, जो वेक्टर हमारे कोऑर्डिनेट होते हैं, जो हमारे वेक्टर होते हैं unit vector I cap, J cap और के कैप। तो जब भी आप आई कैप और जे कैप हमारे टू, और आई, आप जानते हैं कि आई कैप और जे कैप और के कैप एक दूसरे के क्या होते हैं, परपेंडिकुलर होते हैं, एक दूसरे के लंबवत होते हैं। तो इनका जब आप डॉट प्रोडक्ट लेते हो, ठीक है, I dot J cap करते हो तो आपके क्या आता है, ज़ीरो आता है, ठीक है? इसी तरह आपके जब डिफरेंट डिफरेंट आपके दो वेव फ़ंक्शन हैं, उनका अगर आप इंटीग्रल करोगे किसके रेस्पेक्ट में, उसके वॉल्यूम स्पेस के रेस्पेक्ट में। अगर आपका थ्री है तो थ्री में ये डी की वैल्यू क्या है डी एक्स डी वाई और डी जेड वो आपका क्या आना चाहिए? इक्वल्स टू ज़ीरो आना चाहिए। तो यही कंडीशन आपकी क्या कहलाती है? ऑर्थोगोनल कहलाती है, लंबकोणीयता कहलाती है। ओके सो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं साई एम स्टार साई जैसे psi n star psi m d v is equals to zero इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं psi m star psi n is equals to zero. तो दोनों कंडीशन में ये आपके क्या होगा? फुलफिल होगी आपकी कंडीशन। तो इस कंडीशन को आप सिंपली आपको ये वाली चीज़ याद रखनी है। सो, आगे चल के जब आप इसके क्वेश्चंस वगैरह करते हैं तो आपको ये बहुत यूज़ में आती है। नॉर्मलाइज वेव फ़ंक्शन क्या होता है? नॉर्मलाइजेशन नॉर्मलाइजेशन क्या होता है? देखो जब आपके साई है, साई का अगर हम मोड़ करके स्क्वायर करें और डीवी, ठीक है, किसी स्पेस में, तो ये आपकी क्या चीज़ शो करती है? किसी भी, ये आपके क्या शो करता है? ये आपके प्रोबेबिलिटी शो करता है किसी भी पार्टिकल के डीवी फेस स्पेस डीवी स्पेस में पाए जाने की प्रोबेबिलिटी को शो करता है कि आपका पार्टी के पार्टिकल आपका कहाँ है, ठीक है। स्मॉल वॉल्यूम, किसी भी वॉल्यूम डीवी में आपका पार्टिकल कहाँ है उसकी प्रोबेबिलिटी आपको शो करता है। साई आपका कोई फिजिकल सिग्निफिकेंस नहीं होता, लेकिन आपके साई का स्क्वायर जो होता है वो आपके क्या शो करता है? प्रोबेबिलिटी को। ये चीज़ हमने पहले भी देखी है। सो, इसकी वैल्यू देखो, आपका पार्टिकल कहीं ना कहीं तो पाया जाएगा, तो ये प्रोबेबिलिटी आपकी क्या होनी चाहिए? वन होनी चाहिए, ठीक है। तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं आप, और psi n psi psi n star d v is equals to आपके क्या होना चाहिए? वन होना चाहिए, ठीक है। लेकिन आप क्या देखते हैं, कुछ वेव फ़ंक्शन में आपके क्या आता है, ये आपके बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके कोई भी फ़ंक्शन आपको दिया गया तो सबसे पहले आपका काम होता है कि आप उसको नॉर्मलाइज करें। लेकिन आपके क्या होता है, कुछ वेव फ़ंक्शन में आपके क्या होता है, इसकी वैल्यू साई और psi star d v is equals to आपका कुछ क्वांटिटी आती है, वन नहीं आता, कुछ क्वांटिटी आपके आती है। अगर ऐसा हो तो आप, आप क्या करते हैं, इस क्वांटिटी के अंडर रूट एन करके वन अपॉन अंडर रूट, तो इस साई को फ़ंक्शन को आपको साई जो आपका फ़ंक्शन होगा उसको आपको one upon under root n करके आपको उसको लिखना पड़ेगा, ठीक है, तभी वो नॉर्मलाइज होगा, नहीं तो आपके नॉर्मलाइज नहीं होगा। और ठीक है, इस तरह से आप क्या करते हैं, नॉर्मलाइज करते हैं। देखो आपके अगर किसी एन आ रहा है साई और साइज, ये हम चेक, हमको सबसे पहले अगर कोई भी वेव फ़ंक्शन दिया हो तो सबसे पहला काम हमको जो करना होता है वो नॉर्मलाइजेशन का करना होता है। तो हमें चेक करना पड़ता है, अगर हमारे वन आता है तो वो नॉर्मलाइज्ड है, और अगर हमारे वन नहीं आती है क्वांटिटी, कुछ नंबर आता है, कुछ भी चीज़ आती है, कोई भी कांस्टेंट आता है वन के अलावा, तो मतलब हमारा क्या नहीं है, फंक्शन नॉर्मलाइज नहीं है। तो हमें उसको नॉर्मलाइज कैसे करना है, तो इधर हम देखेंगे जैसे आपके साई और साई स्टार इसमें आपके कोई कांस्टेंट आ रहा है, ओके, मान लो कोई कांस्टेंट एन आ रहा है, तो इस फंक्शन को आपको नॉर्मलाइज कैसे करना है, तो इस फंक्शन को आपको अंडर रूट एन से आप मल्टीप्लाई करेंगे, सॉरी डिवाइड करेंगे, उस वेव फ़ंक्शन को, तब जाके आपका क्या होगा, ये अभी आपका क्या है, नॉर्मलाइज्ड है। अब आप इसका साई वन और साई स्टार डी वी इसका आप इंटीग्रल करेंगे तो आपके क्या आ रहा है, वन आ रहा है, ठीक है। अब आपके सिंपली क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, ठीक है। और अगर आपको किसी वेव फ़ंक्शन का नॉर्मलाइज नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट निकालना है तो आप कैसे निकालेंगे, देखो अगर आप ये चीज़ आप जानते हैं कि अगर साई किसी वेव फ़ंक्शन को शो शो कर रहा है किसी सिस्टम के लिए, मान लो हमने कोई भी सिस्टम लिया है, साई वन आपका शो कर रहा है किसी वेव फ़ंक्शन, तो उसके आगे आपका किसी कांस्टेंट को मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये भी आपका क्या होगा, उस सिस्टम के लिए वेव फ़ंक्शन को शो करेगा, ठीक है। किसी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करने से उसके वेव फ़ंक्शन में कोई अंतर तो आएगा नहीं, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, और अगर नॉर्मलाइजेशन आपको कांस्टेंट निकालना है तो उस वेव फ़ंक्शन को किसी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये आपने कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर दिया तो A psi A psi star D V is equals to क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए। इधर से हम किसकी वैल्यू निकालेंगे, ए की, ठीक है। और यही आपका क्या होता है, नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट। इसको सॉल्व करने पे आपके ए की वैल्यू आ जाएगी। ये हमने कौन सी कंडीशन लगाई है, नॉर्मलाइजेशन कंडीशन लगा दी, और आपके क्या आ जाएगा, ए की वैल्यू आ जाएगी। अब जो हमने ऑर्थोगोनल कंडीशन पढ़ी है, और आपके एक हमने ऑर्थोगोनल कंडीशन पढ़ी है और एक आपके कौन सी पढ़ी है, नॉर्मलाइजेशन कंडीशन। तो ये चीज़ आपने देखी होगी, डेल एम एन, ये आपका वेव फ़ंक्शन होता है, ठीक है। इसकी वैल्यू वन कब होती है, इसकी वैल्यू वन होती है जब एम is equals to आपका एन होता है, ठीक है। एम और एन की वैल्यू क्या होती है, is equals equal होती है, मतलब m is equals to n होता है तो इसकी वैल्यू क्या होती है, वन होती है। और अगर m is not equals to n है तो इसकी वैल्यू क्या होती है, वन। इसको क्रोनेकर डेल्टा फ़ंक्शन आप बोलते हैं, ठीक है। सो इन दोनों को कंबाइनली हम कैसे लिख सकते हैं, माइनस का इन्फिनिटी से, से इन्फिनिटी और डी वी, ठीक है, और आपके एम और एन स्टार, देखिए आपके इसी वेव फ़ंक्शन ये दोनों को मिला के हमने लिखा है, दोनों को मिला के ऑर्थोगोनल नॉर्मलाइजेशन कंडीशन आपकी क्या होती है, ये जो आपकी कंडीशन है, ठीक है। सो ये आपकी ऑर्थोगोनल ऑर्थोनॉर्मलिटी कंडीशन इसको हम बोलते हैं एक साथ मिला के। सो ये आपका और नॉर्मल कंडीशन हो गई है। अब हमारे पॉस्टुलेट क्या होते हैं quntum mechanics के, तो quntum mechanics में हमने क्या क्या चीज़ सीखी है अब तक, उसको हम कंबाइन करके देखते हैं। तो आपका कोई भी सिस्टम के लिए, कोई भी आपका सिस्टम है तो उसके लिए जो आपका वेव फ़ंक्शन होता है उसको हम क्या कर सकते हैं, लीनियर कॉम्बिनेशन में लिख सकते हैं बहुत सारे आपके उस सिस्टम के लिए। जैसे the complete properties of the particle of the system can be describe by the wave function psi and psi is a function of both position and time. This function is known as wave function which is finite single value continuous everywhere in the given region. तो जो भी आपके रीजन में आप बात कर रहे हैं, जो भी आपने सिस्टम ले रखा है, तो आगे हम पढ़ेंगे कि हम कौन-कौन से सिस्टम के लिए वेव फ़ंक्शन की बात करते हैं। तो वो किसका किसका फ़ंक्शन होता है, पोजीशन और टाइम दोनों का फ़ंक्शन होता है। तो आपकी स्थिति और टाइम दोनों का आपका फ़ंक्शन होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, वेव फ़ंक्शन। और इसकी वैल्यू क्या होती है, फाइनाइट। ये हमने कंडीशन पढ़ी थी कि आपका वेव फ़ंक्शन कैसा होना चाहिए, तो फाइनाइट होना चाहिए।
परिमित मान होना चाहिए, सिंगल वैल्यू होना चाहिए, एकल वैल्यू होनी चाहिए और कंटिन्यूस होना चाहिए, ठीक है। जो भी आपका रीज़न आप ले रहे हैं उसमें वो क्या होना चाहिए, कंटिन्यूस होना चाहिए। To every observable physical quantity there is an operator. The description of any physical variable, position, momentum, energy of the system is given by operating the operator corresponding the particular variable on the wave function. So हमने ऑपरेटर्स के बारे में देखा था कि आपके पोजीशन, मोमेंटम, एनर्जी ये आपके ऑपरेटर थे, इन पे हमको क्या करना है। देखो आपका जो साई होता है वो आपके सारी इन्फॉर्मेशन इसमें होती है साई की, कि आपका पार्टिकल किस तरह से बिहेव करेगा, ठीक है। आपका एक तरह से इसको हम क्या करेंगे, जो भी हमारे पोजीशन ऑपरेटर है उसके ऊपर हम साई लगाएंगे और हमारे पास उसकी क्या आ जाएगी, वैल्यू आ जाएगी कि आपके कितना मोमेंटम है। ओके, सो देखो ये आपके इसको आप क्या बोलते हैं, इसको आप आइगन वैल्यू इक्वेशन बोलते हैं। ये ऑपरेटर है कोई भी, इसके ऊपर हमने साई अप्लाई किया, ये हमको क्या मिली, आइगन वैल्यू। लैम्डा हमारी क्या है, आइगन वैल्यू, साई हमारा क्या है, वेव फंक्शन। इसी तरह से देखो आपका मोमेंटम ऑपरेटर है, ठीक है, मोमेंटम ऑपरेटर ये हमने पढ़ा ही था। इसी तरह से आपका एनर्जी ऑपरेटर, ये सब हमने कैलकुलेट किए थे। और तीसरी चीज़ जो हमने अभी देखी कि जो आपका किसी भी रीजन में आपका कोई भी रीज़न है, जो भी आपने स्पेस लिया है उसमें पार्टिकल के जो आपके पाए जाने की प्रोबेबिलिटी है वो आपके क्या होगी, साई साई स्टार, उसको हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, साई साई स्टार डीवी, तो ये जो भी इसकी जो भी वैल्यू आएगी वो आपके क्या आएगी, उसकी प्रोबेबिलिटी आएगी, ठीक है। जो साई साई स्टार ये करके आपके जो भी आती है वो आपके क्या होते हैं, प्रोबेबिलिटी को शो करता है साई का स्क्वायर। और नॉर्मलाइजेशन कंडीशन है जो अभी हमने देखी है कि साई साई स्टार डीवी आपका क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए। ओके, तो ये आपकी नॉर्मलाइजेशन कंडीशन है। अ, अगर आपका साई कोई वेव फंक्शन है, ठीक है, और ये आपकी फिजिकल क्वांटिटी है, तो फिजिकल ऑब्जर्वेबल क्वांटिटी कौन सी होती है, आपकी एनर्जी हो गई, मोमेंटम हो गई, पोजीशन हो गई। तो ये आप कैसे निकालेंगे, उनकी एक्सपेक्टेशन वैल्यू। देखो आप उसकी करेक्ट वैल्यू तो नहीं निकाल सकते हैं, लेकिन एक्सपेक्टेशन वैल्यू निकाल सकते हैं कि इतना होना चाहिए, ये प्रोबेबिलिटी है कि इतना उसका होगा। तो ये आपकी एक तरह से एवरेज वैल्यू उसको हम बोल सकते हैं, एवरेज बोल सकते हैं। क्लासिकल मैकेनिक्स में इस तरह से आप एवरेज बोलते हैं, ठीक है। नीचे आपका क्या होता है, टोटल नंबर होता है, ऊपर आपके क्या होता है, ऊपर जैसे आप एवरेज कैसे निकालते हैं, जैसे आपके क्लास में बहुत सारे बच्चे हैं, स्टूडेंट हैं, जिनकी मान लो टेन स्टूडेंट हैं और उनकी हाइट आपके है, तो आपको एवरेज हाइट निकालनी तो आप टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट लिखेंगे कितने हैं, ठीक है। मान लो एन टेन है और उनकी एवरेज हाइट लिखेंगे, ठीक है। और कैसे लिखेंगे कि एक स्टूडेंट है, मान लो दो स्टूडेंट हैं जिनकी हाइट फाइव फीट है और चार स्टूडेंट हैं जिनकी सिक्स फीट है, तो ऐसे करके आप उनको क्या करते हैं, एडअप करते हैं। और आपका इंटीग्रल क्या शो करता है, देखो ये कुछ इस तरह का ही है, लेकिन इस तरह हम क्या बात करें इंटीग्रल, तो ये हमारा इंटीग्रल क्या शो करता है, हमारे प्लस को ही तो शो करता है, एडिशन को ही तो शो करता है आपका इंटीग्रल।
ठीक है, आपने जब इंटीग्रल पढ़ा होगा तो आप समेशन, जो समेशन का हमारा साइन होता है उसी को तो आप इंटीग्रल से रिप्लेस करते हैं, है ना। और ये हमारा क्या है, जिस रीजन की हम बात कर रहे हैं, ओके। और मान लो देखो हमें इधर हाइट लेनी है और हमें पता है साई स्टार साई डीवी आपका क्या होता है, ये आपके प्रोबेबिलिटी शो करेगा किसी भी पार्टिकल के पाए जाने की, तो ये आपके नंबर शो कर देगा और ये आपके नंबर है ही, और उसको हमको मल्टीप्लाई करना होता है किससे, जो क्वांटिटी हमें चाहिए होती है। जैसे हमने हाइट ली है तो हाइट से मल्टीप्लाई करते हैं उस नंबर को। तो देखिए आपके कुछ इस तरह से ये एवरेज वैल्यू जो हम निकालते हैं क्लासिकल मैकेनिक्स में, क्लासिकली जो हम निकालते हैं, ये देखो आपकी अगर आपका वेव फंक्शन नॉर्मलाइज्ड है तो नीचे वाली क्वांटिटी आपकी क्या होती है, वन, अगर आपका वेव फंक्शन नॉर्मलाइज्ड है। और नॉर्मलाइजेशन चेक करने की क्या कंडीशन है, ये वैल्यू आपकी क्या होनी चाहिए, वन होनी चाहिए। तो सबसे पहला काम आपका होता है कि आप चेक करिए कि आपका वेव फंक्शन नॉर्मलाइज्ड है कि नहीं है, ठीक है। अगर ये नॉर्मलाइज है तो सिंपली हमारे पास क्या हो जाएगा, इसकी वैल्यू वन है तो सिंपली हमारे पास हम एवरेज वैल्यू क्या निकाल सकते हैं, एफ करके जो भी हमको वेव फंक्शन दिया, अगर इसकी ये इधर पी एक्स है, ठीक है, अगर हम मोमेंटम निकालें तो मोमेंटम में क्या करना है, एफ की जगह हमारा मोमेंटम ऑपरेटर क्या था, माइनस का H cut del upon del, sorry अगर पी एक्स की वैल्यू निकाली, एक्स डायरेक्शन में मोमेंटम निकालना है तो माइनस का H cut del upon del x, और हमें वेव फंक्शन दिया होगा, सिंपली हमको क्या करना है, सॉल्व करना है, तो हमारे पास क्या जाएगी, एक्सपेक्टेशन वैल्यू आ जाएगी। सो ये हमारे क्या हो गए, पॉस्टुलेट हो गए। और आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो आपको करना है, ये आपका वेव फंक्शन दिया हुआ है, इसको मैंने थोड़ा छोटा कर दिया है। तो ये है आपका ई, इसको आपका नॉर्मलाइज करना है, तो ई माइनस का alpha x square by two, तो इसको नॉर्मलाइज कैसे करेंगे आप, तो मैं आपको बता देती हूँ। नॉर्मलाइजेशन की कंडीशन लगानी पड़ेगी, तो साई साई स्टार आपके क्या आना चाहिए, वन आना चाहिए। और मैंने बताया था कि आपको नॉर्मलाइजेशन फैक्टर कांस्टेंट अगर आपको निकालना है तो कैसे निकालेंगे, देखो इसको ए से मल्टीप्लाई करेंगे दोनों को, इसका पहले साई स्टार आपको निकालना पड़ेगा, तो साई स्टार निकाला तो साई स्टार भी सेम आएगा क्योंकि उसमें आयोटा की कोई क्वांटिटी तो है नहीं, तो इसमें आपका सिंपली ये आएगा। और जो वेव फंक्शन है इसकी लिमिट कहाँ से कहाँ तक आएगी, माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी, सॉरी ये प्लस है, और आपको ए स्क्वायर इधर मिलेगा, इधर A square E alpha x square, okay, और d x is equals to one, इधर से हमको ए स्क्वायर की वैल्यू मिलेगी। तो ये आपको सॉल्व करना है नॉर्मलाइजेशन कंडीशन, और जो आपका फैक्टर आएगा उसको कैसे करके लिखेंगे, ए की जो वैल्यू आएगी उसको आप लिखेंगे इधर हमने इसको ए से मल्टीप्लाई किया है तो ए की वैल्यू वन अपॉन कर जो आपकी वैल्यू आएगी उसको इससे मल्टीप्लाई करके लिखना है, तो आपका नॉर्मलाइजेशन वेव फंक्शन आ जाएगा। ओके, सो आज के लिए इतना ही, thank you.